इन आदिवाशी महापुरुष्यों को कितना जानते हैं आप दोस्तों आदिवाशी दो सब्दों से मिलकर बना है आदी और वासी इसका अर्थ मुल निवाशी होता है भारत की जन संक्या का 8.6 प्रतिशत यानि लगबक 10 करोड जितना एक बड़ा हिस्सा आदिवाश्यों का है आदिवाश्यों में ऐसे कई महापुरुष्यों हुए जिनों भारत देश को एक नई राह दिखलाई आए दोस्तों आज हम भारत के आदिवाश्यों के पांच महापुरुष्यों के बारे में जानेंगे नमबर एक भगवान बिर्सा मुंडा आदिवाश्यों के जाने वाले बिर्सा मुंडा को जन्म 15 नॉम्बर 1854 के दश्यक में मुंडा जन जाती के पिता सुगना मुंडा और मातकर्मी मुंडा के घर उलिहातु गाउम हुआ मुंडा एक जन्जाती समूथा जो चुटा नाकपूर पठा जार खड़ में निवास करते थे बिर्सा मुंडा ने एक अक्टूमबर 1894 को सभी मुंडा नेताओं को एकत्र कर अंग्रेजों से लगान माफ कराने के लिए आंदुलन किया 1897 में उन्हें गिर्फतार कर लिया गया 1897 से 1900 के बीच मुंडाओं और अंग्रेज सिपाईयों के बीच युद्ध होते रहे जिसमें बहुत सी ओर्देव बच्चे मारे गए तीन फरवरी 1900 को चक्रधरपूर में जम को पाई जंगल में बिर्सा मुंडा को गिर्फतार कर लिया गया नोजन 1900 को अंग्रेजों ने बिर्सा मुंडा को जहर देकर मार दिया बिर्सा मुंडा का 899 से 1900 के बीच चला उल्ग लान विद्रो बेच चर्चितरा उन्हें धर्ती आबावा भगवान कहा गया 15 नौबर को बिर्सा मुंडा जहिंती जन जाती गोरोदीर्स के रूप में मनाई जाती है नंबर दो तिलका मांजी अंग्रेज यक विर्द स्वरप्रत आदिवाईशों ने विद्रू किया और उनके नेता तिलक मांजी ते तिलका मांजी का जन्म 11 फरवरी 1750 में हुआ था 17 सी को तरसा 17 स्वरेश टेक उन्होंने बिल्टी सत्ताक विर्द लंबी और कभी ने समरपन करने वाली लड़ाई लड़ी और इस्थानी महाजनों सामन तो वो अंग्रेजी साशकों के नेंद उड़ाई रखी तिलका मांजी ने 17 स्वरेश टे तरिस्टी में पहाड़ या सरदारों से मिलकर रामगड केम पर कभजा करने वाले अंग्रेजी को खदर कर केम को मुक्त कराया 17 स्वरेश चिम उन्होंने क्लीव लेंड को मार दिया बाद में उनके गुरिल्ला सिफायों पर अंग्रेजी ने ताबर तोड हमले किये और उन्हें गिरफतार कर लिया कहते हैं कि तिलका मांजी को चार गोड़ से बांध कर गसिड तोए भागलपूर लाया गया पर मिलो गसिड जाने के बावजिद हुआ लड़ा का जीवित था खोन में डोबी उनकी देह तब भी गुस्यल थे और उनकी आँके बिरतानियों को डरा रही थी अंग्रेजों ने भागलपूर जो रहाय पर एक विशाल वटवरक्ष पर सरयाम लटका कर उनकी जान ले ली नमबर तीन तट्या भिल इंडियन रोबीडों नाम से पूरे भारत में विख्यात महान सोतन सुता सेनानी तट्या भिल का जन्म दनीती में पारंगत थे ऐसा कहा जाता है कि टट्या जी भिल में अलोगिक सक्तिया थी कहते हैं कि में बिटीशों को लूटकर गरीबों में धन बाड़ दिया करते थे उनकी पहुंच वरतमान मत्यपरदेफ राजस्तान गुजरात और महाराश्ट तक थे टट्या जी भिल क सबी लोग मामा कहकर पुकारते थे चार दिसंबर अठासो नब्य को जबलपूर जेल में टट्या जी भिल को भासी दी गई उनका मंदिर पाताल पाने में श्थी थे नमबर चार राणा पुंजा लेखक नेंसी के नुसार पनारवा में भिल राजा राणा दयालदास का जब मेवार पर मगलों का संकट उबरा तब महारा प्रताप ने राणा पुंजा जी को याद किया राणा पुंजा जी के पास मेवार और मगल दोनों ही साहित प्राप्त करने आये तब राणा पुंजा ने मेवार का साथ दिया भिल सरदार राणा पुंजा के हिसा योग के प्रवार्ट शुरक्षित रहा है नमबर पांच वीर को और नाराणसी चत्रीश गड़ के पहले सहित की रूप में जाने जाने वाले वीर नाराणसी का जन्म इनकी पीता का नाम रामा राई था इनकी प्रोजयों के पास तीन सो गाओं की जमीनदारी थी 1856 के अकाल के समयवे अंग्रेज और सावकारों के अव्यत जमाखोरों से अनाज लुटकर भुकी गरीब जन्ता को बाड़ देते थे इस कारण जोई सक्ट्रम 1856 को उन्हें बंदी बनाकर जेल में डाल दिया उनके गोड़े का नाम कबरा था उन्होंने 500 लोगों की एक बंदुगधारी सेना बनाई थी 1857 को राईपूर में अंग्रेज ने उन्हें सारवजिनी के रुप से फासी देती थी